जय हिंद प्यारे साथियों। देखो आज 11 जुलाई थी और आज पेपर हुआ था, नेट का पेपर हुआ था। देखो आज का जो पेपर था, जो इससे पहले 9 जुलाई को पेपर हुआ था, उसका मैं एनालिसिस नहीं करवा पाया, ठीक है। लेकिन कल या परसों मैं जितनी भी शिफ्ट हुई हैं उन सभी का डेट वाइज पेपर एनालिसिस करवाऊंगा और वो भी बिल्कुल फुल डिटेल से करवाऊंगा, शानदार तरीके से करवाऊंगा, ठीक है। देखो 9 जुलाई वाला पेपर था, उसमें बहुत सारे सेंटरों पर दोनों शिफ्टों में बहुत बड़ी गड़बड़ देखने को मिली थी। हर किसी का फ़ोन आ रहा था, बहुत सारे लोगों ने फ़ोन कॉल कर करके कहा था, जिसका मैंने बहुत सारे लोगों का तो मैंने वीडियो भी बनवा के मांगा था उनसे कि चलो आप वीडियो बना के भेजो, जिसको मैंने यूट्यूब पर भी दिखाया था आप लोगों को, ठीक है। इस पेपर में ऐसा हर जगह नहीं देखने को मिला। हाँ, एक दो सेंटर थे बिहार में, एक दो सेंटर थे जहाँ पर पेपर पंद्रह मिनट लेट स्टार्ट हुआ था, लेकिन उनको पंद्रह मिनट पूरा तीन घंटे का टाइम दिया गया था उनको, ठीक है। और 9 जुलाई वाले पेपर की तरह कोई टेक्निकल इशू भी नहीं आया। किसी ने मेरे को ये नहीं कहा कि सर टेक्निकल इशू आया, केवल एक दो ने बताया था कि सर वो बिहार में पंद्रह मिनट लेट पेपर स्टार्ट हुआ था, बाकी टेक्निकल इशू कोई नहीं था आपकी बात। और दूसरी सबसे मेन बात यह है कि सारा एक व्यवस्थित तरीके से पेपर हुआ था। जैसा 9 जुलाई को हुआ था ना, तो उससे हमारे मन में डर घुस गया था कि यार क्या हो रहा है, ये पेपर तीन बजे स्टार्ट हो जाना चाहिए था, वो चार बजे स्टार्ट हो रहा है, पेपर आठ आठ बजे नाइट में आठ बजे पेपर फ्री हो रहा है, आधी स्क्रीन चल रही है, आधी स्क्रीन नहीं चल रही है, कभी स्क्रीन गायब हो रही है, कभी नेटवर्क इशू आ रहा है, कभी क्या प्रॉब्लम हो रही है, ऐसा चल रहा था नौ जुलाई को। लेकिन अब इस 11 जुलाई वाले पेपर में ऐसा नहीं देखने को मिला, ठीक है। तो ये हमारे अंदर एक मोटिवेशन दे रहा है कि हम यदि मेहनत करेंगे तो कुछ टेक्निकल इशू या फिर कुछ वैसे बैरियर की वजह से हमारी मेहनत वेस्टेज नहीं जाएगी। यदि हम मेहनत करके जाएंगे तो हमें पूरा मौका मिलेगा काम करने का, पूरी ईमानदारी के साथ। तो इस चीज़ को लेकर अब आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी है। अब हम बात करें, देखो 11 जुलाई 2022 को जो पेपर था, देखो अब की बार का जो पेपर है ना, 2021 वाला जो पेपर था, 2021 वाला जो पेपर था, वो डिफ़िकल्ट लेवल का पेपर था। फर्स्ट पेपर बहुत ही डिफ़िकल्ट लेवल का था और मतलब कुछ क्वेश्चन थे जो आउट ऑफ सिलेबस भी थे, पाँच सात क्वेश्चन हर शिफ्ट में ऐसे थे जो बिल्कुल आउट ऑफ सिलेबस थे, पता नहीं कहीं से पूछ रहे थे। अब की बार एक दो क्वेश्चन हैं, जैसे आज वाला पेपर हुआ था, इसमें दो तीन क्वेश्चन थे जो आउट ऑफ सिलेबस टाइप के लग रहे थे। बाकी जो पेपर था वो इजी टू मॉडरेट लेवल का था, ठीक है। बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट लेवल के क्वेश्चन नहीं थे। जैसे मैथ में पहले पूछता था 2020-21 में रेलगाड़ी, पाइप टंकी, टाइम वर्क, यहाँ से क्वेश्चन आते थे। अब की बार मैथमेटिक्स से भी सिंपल नॉर्मल टाइप के क्वेश्चन आया था, डीआईबी लेंथ ही नहीं आया था।
पैसेज भी बहुत ज़्यादा लेंथ नहीं आया था और उसकी जो पैसेज की लैंग्वेज थी वो भी बिल्कुल सिंपल टाइप की थी। यदि आप थोड़ा सा दिमाग लगाओगे बिल्कुल आसानी से कर दोगे। और देखो वो मैंने आपको बता दिया, आजकल तीन पैसेज आने लग गए, एक फर्स्ट पेपर में और दो सब्जेक्ट में, जिसका मैं वीडियो बनाऊंगा कि आप आरसी किस तरीके से सॉल्व करें, ठीक है। और यदि आप आरसी सोल्व करने का वीडियो देखना चाहते हो तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने एक टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया, उसको जरूर ज्वाइन करें, जहां पर आपको कुछ मैराथन भी देखने को मिलेंगी और ये सारी चीज़ें रहेंगी। अब हम पेपर की ओर बढ़ते हैं। देखो पेपर में सबसे पहले बात करें, रीजनिंग के तीन क्वेश्चन आए थे, जिसमें एक नंबर सीरीज से था, जैसे कुछ अल्फा नंबर दे दिया आठ दस पंद्रह बीस, फिर बीच में खाली स्थान छोड़ दिया। जैसे मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ क्योंकि उन्होंने ये सारी चीज़ें नहीं बताई, एक आइडिया दिया कि सर इस टाइप के क्वेश्चन थे, इस टाइप के क्वेश्चन थे, जैसे आठ सोलह इस टाइप से। अब यहाँ पर हमें भरवा रहा था। एक एज से रिलेटेड क्वेश्चन था कि पापा की एज इतनी है, बेटे की एज इतनी है, तो पाँच साल पहले दोनों की एज में क्या अंतर था। एक ब्लड रिलेशन से क्वेश्चन था। तो इन टॉपिकों को आप अच्छे से कवर कर लेना। और ऑलमोस्ट दो कैंडिडेट थे जो मेरे बैच से थे, उन्होंने बहुत अच्छी तरीके से, मतलब दिल खुश करने वाला मेरे को फीडबैक दिया था कि सर जो आपका बैच था वहाँ से बिल्कुल डिट्टो क्वेश्चन मिले थे। और मैं ये अपनी खुद की पब्लिसिटी खुद की वो नहीं कर रहा, आप खुद भी देख लेना जब पेपर दोगे, क्योंकि मैं जब पढ़ाता हूँ मेरी फर्स्ट पेपर की बुक भी है, चाहे उसको देख लो और चाहे मेरा बैच का कंटेंट देख लो। फर्स्ट पेपर का सिलेबस हमारा ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। और मैं 2020 और 2021 का जो पेपर पैटर्न है उसके बेसिस पर पढ़ाता था, पढ़ाता हूँ, ठीक है ना। जो फिलहाल का पेपर पैटर्न है, अब जैसे मेरा जो नया बैच चलेगा दिसंबर के लिए, वो अब वाले पेपर, इससे पिछले वाले पेपर और उससे पिछले वाले पेपर, इन तीनों पेपर के बेस पर चलता है कि लेवल क्या आ रहा है, किस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं, कहाँ से आ रहे हैं, ठीक है। मैथ के दो क्वेश्चन थे, एक परसेंट का था और एक कंपाउंड इंटरेस्ट का था। डीआई बिल्कुल सिंपल था, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेट नहीं था, जिसका थोड़ा बहुत भी स्ट्रॉन्ग डीआई वो कर सकता है। डीआई मिक्स टाइप का था, जिसमें कुछ क्वेश्चन परसेंट के थे और कुछ क्वेश्चन हमें केवल डीआई को पढ़ के निकालने के थे, जैसे जोड़ का, जोड़ने का, गुना करने का, सॉरी जोड़ने का, घटाने का। इसके अलावा आर से बिल्कुल सिंपल था, इजी था, बिल्कुल भी डिफिकल्ट लैंग्वेज नहीं थी। करंट अफेयर में दो क्वेश्चन थे, एक एनआईआरएफ रैंकिंग से था, दूसरा एनईपी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी से था। ये दोनों मैंने क्लासेज में भी बहुत गजब तरीके से पढ़ा रखा है। करंट अफेयर की मैंने एक अलग से मैराथन लगाई थी जहां पर एनआईआरएफ को समझाया था और नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को समझाया था। इसके अलावा जब मैंने हायर एजुकेशन पढ़ाया था तब भी दोनों पेड बैच में बहुत अच्छे से समझाया था। जो मेरी बुक है उसमें भी ये सारी चीज़ें मैं बहुत ही शानदार तरीके से एक्सप्लेन कर रखा हूँ। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी दो उन्नीस सौ अड़सठ वाली, फिर जो सेकंड वाली थी वो भी, और अब वाली भी, तीनों की तीनों।
इसके अलावा एक्शन रिसर्च से, एक्स पोस्ट फैक्टो रिसर्च से था, यहाँ पर एक मिलान वाले क्वेश्चन थे, ठीक है, मिलान करने वाले टाइप के क्वेश्चन थे। टीचिंग मेथड से क्वेश्चन आया था, सैम्पलिंग से क्वेश्चन आया था, सैम्पलिंग से क्वेश्चन आया था। सैम्पलिंग दो टाइप की होती है, एक प्रोबेबिलिटी, एक नॉन प्रोबेबिलिटी। प्रोबेबिलिटी के टाइप्स होते हैं, नॉन प्रोबेबिलिटी के टाइप्स होते हैं, ठीक है। मतलब जो कैंडिडेट पेड बैच में उसको कहीं कोई दिक्कत नहीं आने वाली। रिसर्च रिपोर्ट से क्वेश्चन आया था, आकाशवाणी से क्वेश्चन आया था। भाई साहब आकाशवाणी से 2020-21 में एक भी क्वेश्चन नहीं आया था, उससे पहले हर शिफ्ट में एक क्वेश्चन था ऑलमोस्ट आकाशवाणी का। कम्युनिकेशन में बैरियर से क्वेश्चन आया था, बैरियर से ऑलमोस्ट सदैव क्वेश्चन आता है, ये ध्यान रखना है आपको। S M C R model से क्वेश्चन आया था कम्युनिकेशन में, जिसमें उनको स्टेप बाय स्टेप जमवा रहा था, जैसे सेंडर, मैसेज, चैनल, रिसीवर, ठीक है। A E I O logical reasoning में ए ई आई ओ से क्वेश्चन आया था, बहुत शानदार तरीके का क्वेश्चन था, ठीक है, थोड़ा सा दिमाग लगाने का था ये। और फालसी से क्वेश्चन आया था, ये सारी चीज़ें मैंने करवा भी रखी हैं, बुक में भी है सारी चीज़ें। कंप्यूटर की पीडीए से क्वेश्चन आया था, ई गवर्नेंस से क्वेश्चन आया था, हाँ, इसमें ई आई सी टी में जो कंप्यूटर वाला यूनिट है आई सी टी, वहाँ पर ई गवर्नेंस यूनिट है, टॉपिक है, तो वहाँ से क्वेश्चन बना था। एक कंप्यूटर में फुल फॉर्म का क्वेश्चन था, एक ए I S H E से क्वेश्चन था, उसमें ये करंट का टॉपिक है ए I S H E, वहाँ पर एक जी ई आर से रिलेटेड क्वेश्चन था। एक E Q U I P से क्वेश्चन था हायर एजुकेशन में, जो मैंने पढ़ा रखा है ऑलरेडी, क्या है और ठीक है। तो इस तरीके से ये कुछ मल्टीपल टाइप के क्वेश्चन थे टॉपिक वाइज। और हाँ, अब आपके पास यदि आपका पेपर अगस्त में है तो आपके पास पूरे पूरे 28 दिन बचे हुए हैं, ठीक है। मैं यहाँ पर क्रैश कोर्स लेके आया हूँ, 28 दिन में आपको बहुत ही शानदार तरीके से बहुत ही बेस्ट वाला कंटेंट प्रोवाइड करवाऊंगा। ये मेरे कॉन्टैक्ट नंबर है seven eight nine one three five zero four seven zero, जिसके थ्रू आप क्रैश कोर्स ले सकते हैं। मेरा टारगेट रहता है ओनली 40 प्लस क्वेश्चन ठीक करना और केवल जेआरएफ निकालना, नेट निकालना मेरा कोई टारगेट नहीं होता। क्रैश कोर्स का चार्ज केवल छः सौ रुपये ले रहा हूँ, only six hundred rupees, only छः सौ रुपये चार्ज है क्रैश कोर्स का फर्स्ट पेपर का। 28 दिन है क्रैश कोर्स लोगे, 100% आपका स्कोर में ग्रोथ होगी, बहुत अच्छा स्कोर हो जाएगा आपका, बहुत ही सिस्टमेटिक वे में, बहुत ही शानदार तरीके से मैंने सारी चीज़ें कंप्लीट करवाई हैं, ठीक है। तो यदि आप 28 दिन में बहुत ही शानदार तरीके से तैयारी करना चाहते हो, आपका जेआरएफ जो अब तक पॉइंट तैंतीस, पॉइंट छियासठ, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन, चार क्वेश्चन से रहता था, वो नहीं रहेगा। फर्स्ट पेपर कमज़ोर होने की वजह से जो आपका नेट रुक रहा था, जो जेआरएफ रुक रहा था, आप क्रैश कोर्स लेंगे तो ऐसा कभी नहीं होगा आपके साथ, ठीक है। तो यदि आप 28 दिन में बहुत ही स्मार्ट वे से तैयारी करना चाहते हो जेआरएफ का टारगेट लेकर, तो आप हमारा क्रैश कोर्स ले सकते हैं। ये कॉन्टैक्ट नंबर है, चार्ज ओनली छः सौ रुपये है, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखने के लिए, thanks, bye.